Welcome to GATE Strategy Series. आज है DAY 5 और टॉपिक है BIGGEST MISTAKE of GATE aspirants। अक्सर आपके टीचर कहते हैं कि कोर पर ज़्यादा ध्यान दो और एप्टीट्यूड और इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स तो लास्ट में भी कर सकते हो, बहुत इजी सब्जेक्ट है। एप्टीट्यूड तो आपको आता ही है और इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स में तो क्या, अगर आप फॉर्मूला बाय हार्ट कर लोगे तो सवाल बनने लग जाएंगे। ये सबसे बड़ा मिथ है, बहुत ही झूठ बात आपको बताई गई है और शायद से ये मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है, अब आप टेस्ट सीरीज़ में फील भी कर पा रहे होंगे कि एप्टीट्यूड 15 मार्क का है पर हम तो 10 मार्क भी नहीं स्कोर कर पा रहे। इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स 13 मार्क का है, 7 मार्क भी मुश्किल से टच होता है। अगर ये आपके साथ हो रहा है तो ध्यान से सुनना, आज का वीडियो उसी पर है। एक क्लैरिटी प्रोवाइड करनी है सभी गेट एस्पिरेंट्स को, फ्यूचर गेट एस्पिरेंट्स को भी, कि कैसे इन सब्जेक्ट से डील करें। और अभी अगर जनवरी के महीने में आ गए हो और ये सब्जेक्ट्स अटक चुके हैं लास्ट में, तो इनसे कैसे निकलना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले आपको वेटेज समझना है। जो एप्टीट्यूड है इसका वेटेज है 15 मार्क्स और इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स का वेटेज है 13 मार्क्स, यानी कलेक्टिवली अगर आप चेक करो तो 28 मार्क्स का ये वेटेज है आउट ऑफ 100, 28 परसेंटेज। कोई छोटा मोटा वेटेज नहीं है, बहुत ज़्यादा है, ठीक है। सबसे पहले आपको इसका इंपॉर्टेंस समझना है। अब दूसरी बात, सर इंपॉर्टेंस समझ गए, हो गई गलती हमसे, अब एप्टीट्यूड बचा है, इसको कवर कैसे करें। देखो एप्टीट्यूड में 3 पार्ट है, पहला है वर्बल, दूसरा है रीजनिंग और तीसरा है न्यूमेरिकल एबिलिटी, ठीक है। अब इनको कैसे कवर करना है, सबसे पहले वर्बल एबिलिटी की बात करते हैं। वर्बल एबिलिटी कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अब तक गेट एग्जाम में पूछे गए हैं बस उसके सोल्यूशन को रेफर करो, डिटेल में पढ़ो। यस, इतना ही आपको करना है। पैसेज रीडिंग हो गया या फिर एनालॉजीज हो गया या सिनोनिम्स एंटोनिम्स हो गया, जितने भी चीज़ें हैं सेंटेंस कंप्लीशन से लेकर के एवरीथिंग, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के बस सोल्यूशन देखो, रेफर करो किस लेवल का क्वेश्चन पूछा गया है। मैं बता देता हूँ, लेवल इजी टू मॉडरेट है। कैट लेवल का, हाई लेवल का वर्बल एबिलिटी इंग्लिश नहीं पूछा जाता है, ये क्लियर रखना अपने दिमाग में। इजी टू मॉडरेट है, बट वो टैकल करने का तरीका जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के सोल्यूशन देखोगे ना, समझ में आ जाएगा। अब कुछ स्टूडेंट से कैसे रेफर करें उसको, बुक्स मिलती है या फिर आप Shrenik Jain Study Simplified app download करो और ये GATE 2024 all in one subscription के अंदर आपको सारी चीज़ मिल जाएगी। एप्टीट्यूड के कॉन्सेप्ट्स, उसके सारे के सारे previous year questions with detail solution with tricks and techniques, ठीक है। फिर इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स के भी कॉन्सेप्ट्स, उसके previous year question, all branches, tricks and techniques के साथ, ये सारा आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। बात करते हैं अब सेकंड सेक्शन का, रीजनिंग। रीजनिंग और न्यूमेरिकल एबिलिटी, इसमें से छोटा सिलेबस रीजनिंग है तो सबसे पहले इसको कवर करो, वो आपको मेरे कोर्स के अंदर मिल जाएगा। फिर न्यूमेरिकल एबिलिटी पर जाना, क्योंकि न्यूमेरिकल एबिलिटी थोड़ा सा लंबा है, ठीक है। इस प्रकार से जल्दी जल्दी आप 10 दिन के अंदर अंदर एप्टीट्यूड खत्म कर सकते हो अगर अच्छे से एफर्ट पुट किया तो। का मतलब मैं ये नहीं कहूँगा कि 100 घंटे के लेक्चर्स है, ठीक है, लेक्चर्स लिमिटेड है जो 10 दिन में ख़त्म हो सकते हैं if you put 4 hours per day.
है ना, या उससे थोड़ा सा ज़्यादा, तो ये हो जाएगा। ये एप्टीट्यूड की बात हो गई। अब बात रही इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स, इसको कैसे कवर करें। इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स क्या फुल कोर्स अभी पढ़ सकते हैं, नहीं पढ़ सकते हैं, क्या हमको पढ़ना चाहिए, नहीं पढ़ना चाहिए? तो सर जी इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स को आप कैसे डील करें? इसको डील करने के लिए मैं सजेस्ट करूंगा C T Q, concept through question. Concept through question ये अगर आप करोगे ना तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी आपको समझ में आ जाएंगे कि कैसे क्या पूछे गए हैं, ईजी मीडियम हार्ड तीनों लेवल के पूछे जाते हैं। और जब आप कंसेप्ट थ्रू क्वेश्चन करोगे तो क्वेश्चन के साथ साथ कंसेप्ट भी पढ़ रहे हो तो आपको कंसेप्ट की क्लैरिटी भी मिल रही होगी। अब सवाल ये है क्या सारे कंसेप्ट हमको मिलेंगे? नहीं। तो आपको क्या करना है, अब खुद से आपको ये चेक करना है कि कौन से टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो वो आपके लिए हो जाता है इंपॉर्टेंट टॉपिक। और फिर इंपॉर्टेंट टॉपिक को चाहो तो आप डेप्थ में पढ़ो, ठीक है। और जो अदर टॉपिक्स है जो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, जो एक आध बार कभी पूछ लेते हैं, तो अदर टॉपिक्स को आप ऊपर से कर सकते हो, यानी फॉर्मूला लगा करके पढ़ सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ आपको करना है, एंड में यही आपके पास ऑप्शन है। चलो ये हो गया इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स को लेकर के। अब थोड़ा सा न्यू ट्रेंड भी बताना सर जी, क्योंकि इतने साल से ये कहानी चल रही है कि इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स और एप्टीट्यूड बहुत पूछा जा रहा है, है ना। तो कुछ न्यू ट्रेंड्स हमको दिखाई दे रहे हैं। तो सबसे पहले इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स हाल ही में इन्होंने 15 मार्क्स से 13 मार्क्स कम किया है। पहले 15 इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स, एप्टीट्यूड 15, 30 होता था, अब 28 कर दिया, ठीक है। दूसरा बात, न्यू ट्रेंड हमको ये दिखाई दिया है दैट, ध्यान से सुनना बड़ा इंपॉर्टेंट है, कि पहले है ना ईजी पूछे जाते थे दोनों, एप्टीट्यूड और इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स ईजी पूछे जाते थे। अब ऐसा नहीं है, पहले सीधा फॉर्मूला लगा दो बात बन जाती थी। अब क्या है, कंसेप्ट भी चेक करते हैं, प्लस फॉर्मूला भी पता होना चाहिए, प्लस थॉट प्रोसेस भी होना चाहिए, ठीक है। इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं होता है, प्लस कैलकुलेशन भी रहता है। आप ये मत सोचना एप्टीट्यूड है तो फिर उसके अंदर प्रोबेबिलिटी नहीं होगा, बेस थ्योरम नहीं होगा, रैंडम वेरिएबल नहीं होगा, कैलकुलस नहीं होगा, उसके अंदर इंटीग्रेशन नहीं होगा। प्लीज़ ऐसा मत सोचना। एप्टीट्यूड के अंदर हाल ही के पेपर में चेक करोगे तो इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स का सिलेबस भी ऐड किया गया है। एरिया पूछ लेते हैं, मैक्सिमम मिनिमा पूछ लेते हैं, रैंडम वेरिएबल, प्रोबेबिलिटी, है ना, सब सब कुछ पूछ लेते हैं। तो ये चीज़ आपको नोट करना है कि इतने सारे चीज़ वो चेक कर रहे हैं एप्टीट्यूड और इंजीनियरिंग मैथ्स के अंदर। तो वो जो टीचर ने आपको कहा होगा ना कि फॉर्मूला पढ़ लो बात हो जाता है, हाँ वो पहले के इसमें होता था, अभी के न्यू ट्रेंड में ऐसा नहीं होता है, ठीक है। पहले के इसमें होता था, और अभी के इसमें अगर फॉर्मूला से जाने वाली कहानी होगी ना, तो मान लो अगर एप्टीट्यूड के अंदर 15 मार्क है ना, तो 2 से 3 क्वेश्चन ऐसा हो सकता है जो सीधा फॉर्मूला से बन जाए, बट सारे ऐसे नहीं होंगे। जबकि ओल्ड पेपर्स में ऐसा होता था कि मेजॉरिटी फार्मूला से होते थे, न्यू ट्रेंड में ऐसा नहीं है। तो मुझे लगता है ये बात क्लियर है। और आखिर में इतना कहना चाहूँगा, एक एडिशनल टिप दैट अगर अदर सब्जेक्ट्स भी अगर आपके कुछ रह गए हैं तो उसके अंदर जो हाई वेटेज सब्जेक्ट है उसको पहले ख़त्म करो और फिर लो वेटेज सब्जेक्ट पर जाना, रादर देन रैंडम सब्जेक्ट्स आप उठाते हो। इसी के साथ ये वीडियो एंड करना चाहूँगा। I hope you got the clarity about the biggest mistake made by the GATE aspirants. In fact topper का भी ये कहना था, टेलीकॉम का एक टॉपर था, उसने एप्टीट्यूड और इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स हल्के में लिया, ए I R one था और उसके मार्क्स इसी में गए थे एप्टीट्यूड और इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स में। कोर में उसने बढ़िया परफॉर्म किया बट उसने इसमें लेस स्कोर किया है, तो उसको रिग्रेट है कि उस पर ध्यान देना चाहिए था। तो ये तो थी टॉपर की बात, बट स्टिल मेजॉरिटी स्टूडेंट्स इस पर स्ट्रगल करते हैं। तो मेरा सुझाव है कि आप इसको अच्छे से करना, इसको लाइटली मत लेना। इसी के साथ ये वीडियो एंड करना चाहूँगा। Meet in the next video, up till then take care, bye bye for now, see ya, bye.